कह रहा है कि volume and surface area of a solid hemisphere are numerically equal. Okay, बात समझो, कह रहा है कि कोई hemisphere है, उसका जो Volume है और surface area वो न्यूमेरिकली इक्वल है, तो कह रहा है what is the diameter of the hemisphere. ठीक है भाई, अब ध्यान से चेक करो बच्चों, ये कोई hemisphere है आपका इस तरीके से, और माना कि इसका रेडियस कितना है, आर है। ठीक, अब ध्यान दीजिएगा जरा, कह रहा है volume and surface area of a solid hemisphere. अब ये अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, ध्यान से सुन लो, वेरी वेरी गुड क्वेश्चन आ गया है। पूछो क्यों? ये सॉलिड hemisphere है ना, ये आपका बाउल नहीं है। सुन लीजिए ध्यान से बच्चों, यदि ये बाउल होता, खोखला होता, हॉलो होता है ना, यदि ये क्या होता, बाउल होता, समझो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, वेरी गुड क्वेश्चन। देखिए बच्चों, अगर ये बाउल होता, जैसे कटोरा होता है जो है ना, तब तो ये हॉलो होता, हॉलो मतलब खोखला होता है ना। ये क्या बात बता रहा हूं, ध्यान से समझो, बात मैं ये बता रहा हूं, अगर बाउल होता तो भाई आप इसमें पानी डाल सकते हो ना, ठीक, तब आप इसमें पानी डाल सकते हो। यानी कि कहने का ये मतलब है, ध्यान से सुनो, कि इसका जो surface area होता बाउल का, वो होता स्फीयर का हाफ। स्फीयर का कितना होता है, फोर पाई स्क्वायर, समझे? समझ लो भाई, समझ लो, गलत मत कर देना, समझो। देखो ये स्फीयर है, ठीक, और स्फीयर का होता है कितना, आर, तो इसको बीच से कट कर दोगे, ठीक। तो अगर ये बाउल है, हॉलो है, हॉलो स्फीयर है, कैसा है, हॉलो स्फीयर है, समझो, तब तो आप फोर पाई आर स्क्वायर का, यानी कि स्फीयर का जो एरिया होता था, स्फीयर का, स्फीयर का जो एरिया होता था उसका हाफ करोगे, यानी कि इसको टू से आप डिवाइड करोगे, ठीक है ना। सो इसको यदि आप टू से डिवाइड करोगे तो टू पाई आर स्क्वायर आपको इसका लेना पड़ेगा। भाई आप खुद दिमाग लगाओ ना, ये बाउल है तो बाउल को मैंने बोला जाके पेंट करो, तो कहाँ पेंट करोगे, यहीं तो करोगे ना इसके कर्व surface area पे। तो पूरे पूरे स्फीयर का फोर पाई आर स्क्वायर, तो हाफ का टू पाई आर स्क्वायर. लेकिन अगर सॉलिड स्फीयर है, ध्यान से चेक कर लेना, उसने दिया क्वेश्चन में आपको क्या, सॉलिड स्फीयर, ठीक। तो यदि सॉलिड स्फीयर है तो मतलब इस ये पूरा लकड़ी का बना हुआ स्फीयर है, ऐसे समझ लो भाई। लेमन आपने काटा, नींबू, नींबू जब आप काटते हो तो सॉलिड होता है ना भाई वो hemisphere. अगर हम बोले उसको पेंट करो तो कहां कहां पेंट कर सकते हो, कर्व पे और इसके टॉप पे भी तो करोगे। यानी कि इसका जो सॉलिड स्फीयर होता है इसका एरिया अलग होता है, मतलब इसमें टोटल surface area निकालोगे, ये वाला भी लोगे, यानी कि इसका टॉप वाला एरिया भी लोगे, और टॉप वाला area circular area pi r square होता है, और साइड साइड का भी लोगे, इसका कर्व वाला भी लोगे, यानी कि टू पाई आर स्क्वायर भी लोगे। टोटल कितना हो जाएगा, pi r square plus two pi r square. तो सॉलिड स्फीयर के केस में अगर आपको surface area निकालना है तो टोटल निकालोगे आप उसका, ठीक, कितना हो जाएगा, two pi r square plus pi r square कितना हो जाएगा, थ्री पाई आर स्क्वायर. तो इस बात का आपको ख्याल रखना है एग्जाम में। अब सवाल कर लीजिए, कह रहा है कि volume and surface area of a solid, हालांकि दोनों के Volume इक्वल होते हैं, इसका भी two by three pi r cube, इसका भी two by two by three pi r cube. Hollow हो चाहे सॉलिड हो, लेकिन सॉलिड का surface area three pi r square और हॉलो का टू पाई आर स्क्वायर, याद रखना, ठीक। अब उसने बोला, वो बात कर रहा है इसकी, ठीक, और उसने बोला कि देखो भैया इसका जो Volume है, है ना, ये इसके surface area के न्यूमेरिकली इक्वल है, मतलब अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन।
According to the question क्या बोला उसने? उसने बोला कि volume of solid hemisphere is equals to surface area of solid hemisphere, है ना। Surface area को हम ए से दिखा रहे हैं, मान लो surface area of solid hemisphere, ठीक। अब ध्यान दो, volume of solid hemisphere कितना हो जाएगा? Volume of solid hemisphere कितना हो जाएगा? Two by three pi R का क्यूब, इसका रेडियस अगर कितना है आर है, ठीक। और अभी अभी आपने Surface area निकाला सॉलिड का, कितना आया था? Three pi R square, so three pi R square, correct. अब आपको निकालना क्या है, इसका diameter निकालना है। तो diameter निकालने के लिए रेडियस निकाल लो, रेडियस का डबल कर दोगे diameter आ जाएगा। तो रेडियस कैसे निकालोगे, आराम से बिल्कुल समझो, देखो <clears throat> देखो आराम से बिल्कुल देखो। नेक्स्ट स्टेप में क्या करोगे आप, टू बाय थ्री, सबसे पहले एक काम करो, पाई से पाई आप काट सकते हो, ये पाई उधर जाके डिवाइड लगेगा तो कट जाएगा ना। अब देखो ये टू बाय थ्री और ये आर क्यूब है, आर क्यूब को क्या लिख सकते हो बताओ? आर क्यूब को आप लिख सकते हो आर स्क्वायर इंटू आर, सही है। तो हमने क्या किया, आर क्यूब को क्या लिखा, R square into R is equals to three R square. अब ध्यान दो, एक आर स्क्वायर से ये वाला आर स्क्वायर कट जाएगा, चेक कर लो, ये आर स्क्वायर इधर मल्टीप्लाई उधर जाके डिवाइड हो जाएगा तो कट जाएगा। यहाँ पर अकेला आर बच गया और साथ में two in two by three into R बच गया एक तरीके से, two by three into R is equals to three. अब अगर आप यहाँ से रेडियस निकालोगे, ओके, तो क्या हो जाएगा, ये आर इज इक्वल्स टू, ध्यान देना जरा, ये वाला थ्री ऐसा ही रहेगा इंटू ये थ्री डिवाइड में उधर जाके मल्टीप्लाई करेगा और ये टू मल्टीप्लाई में था तो आके डिवाइड करेगा। खुद समझो ना, इधर ये टू बाय थ्री था उधर जाके थ्री बाय टू हो जाएगा, यानी कि ये वाला थ्री तो ऐसा ही है और उसमें थ्री बाय टू का मल्टीप्लाई हो गया। थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री थ्री ज़ा nine, nine by two, nine by two हो गया, ठीक। अब diameter अगर आपको निकालना है तो आप क्या करोगे, diameter को हम डी से दिखा रहे हैं, तो diameter क्या होता है, टू इंटू आर, यानी कि two into radius, so two into R, R का वैल्यू कितना है nine by two, correct. Two से टू कैंसिल होगा, आंसर आ जाएगा नाइन सेंटीमीटर। तो इस तरीके से diameter कितना आ गया आपका, नाइन सेंटीमीटर। ओके स्टूडेंट्स, <coughs> कर लीजिए।